हाई गारिस वेलकम पाक कि मैं चानल जैसिस कर्दाला फरीन आज को मेरे इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी कि द्राय शांपूर कैसी यूस करते हैं चैप बाइस बस बसे कि इसे सही तरीका क्या होता है यूस करने का गाईस इसे पहले प्लीज मिल चानल को सब्सक्राइब जरू करें आज को परगेट को पिल अब बल आएगें तो कि मैं कोई भी वीडियो अप्लोड करें तो आपको सब नोटिफिकेशन मिल जाए तो गाइस अब चलते हैं आज के हमारे इस वीडियो के तरफ सुल्ड़ एस तो गाइस के आपने कभी ड्राइ शांपू यूज किया है अगर आपने इसे यूज किया है तो क्या वो तरीका सही है इसे यूज करने का आप सब के लिए कोशन मार्थ है तो ये ड्रावत आपकी आज क्लियर हो जाएगी मैं यूज करने माली हूँ ये एपटाइट का ड्राइ शांपू जो की सेफ है डेली यूज के लिए क्योंकि ये बना है 100% नाशल स्टार्चेस से तरीक इससे का सर शांपू कर ये अपने इसे ऐसे बना नाशल पेटाइड है कि यह था है तो यह देता है इन्सें पहलता प्राइल अफटासो ये बना है फिर देखते हैं यह dry shampoo कितना effective है and यह work करता है magic की तरह या नहीं तो guys इसके bottle पर पहला step लिखा है वो यह लिखा है कि इसे अच्छे से shake करना इस bottle को and then उसके बाद इसे air में spray करना है ताकि जो excess white particle है वो remove हो जाएं चली इसे अच्छे से shake कर लेते हैं अब इसे air में spray कर लेंगे so that the excess white particle है वो remove हो जाएं इसका smell बहुत ही अच्छा यह बहुत ही अच्छा fragrance है इसका and I think इसे आपके hair भी काफी अच्छा smell करेंगे and guys अब हमें इसे अपने hair पे apply करना है but guys उसके पहले मैं यह बता दूँ कि मैं अपने बालों को दो या तीन दिन से wash नहीं किया है and जिसकी वज़े से मेरे बाल काफी दा तक greasy and oily हो चुके है as you can see and इसी oily and greasy hair को voluminous and bouncy बनाने के लिए ही dry shampoo लाएगा है and आप मेंसे काफी लोग यह सोचते होंगे कि या शाम्पू तो है तो फिर dry shampoo की use रहना है उनके लिए मैं यह बता देती हूं कि हम देवी शाम्पू नहीं use करते हैं क्योंकि जिसके वज़े से हमारे बाल का जो nutrition है and protein है वो loss हो जाएगा and हमारे जो hair है वो बिल्कूल की damage है and dry हो जाएगे तो हम अपने बालों को daily voluminous, bouncy and refreshing बनाने के लिए dry shampoo use करते हैं and इसके वज़े से ही यह dry shampoo हमें आज use करना है सब फॉल करेंगे इसका second step जिसमें यह दिया है कि आपको अपने बालों को section करना है and then spray करना है 8 to 10 inches away में अपने roots को target करते हुए तो चली सबते पहले मैं अपने इसी area में spray करती हूँ so that आपको जो difference है before and after का वो पता चल जाएगा and then उसके बाद मैं अपने पूरी hair से इसे apply करूंगी सब मैं इसे अपने इसे area में spray करती हूँ guys अब इसे massage करना है 30 seconds के लिए and उसके बाद form कर लेना है ताकि कोई भी excess जैसे आप यह white particle देख रहे है न यह eliminate हो जाए hair से तो पहले मैं massage कर लेजिए 30 seconds के लिए तो guys 30 seconds हो गया है यह अच्छे लिए massage हो गया है अब इसे खूंग करते हैं ताकि और भी white particle जो है hair में वो remove हो जाए guys क्या आपने भी difference देखा मैंने तो देखा और मैंने तो completely amazed होगी उसे dry shampoo ते and अब मैं आपको close में लिखाती हूं कि exactly difference है क्या तो ताकि आप भी थोड़ा amazed हो जाओ so guys आपने before and after take देखा वाकई में कितना सादा effective है यह product really यार यह तो बिल्कुर magic के चरह work करता है and मैं तो इस product की बिल्कुर strand मैं चुकी हूं and अब भीना डरे मैं आपने बालों को डोश शांपू कर सकती हूं वो भी इस dry shampoo से and guys अब मैं इसे पूड़े अपने hair पर use करूंगी जैसा कि बताये गया है कि आपको अपने बालों को section करके इसे spray करना है तो अब मैं इसे ऐसे spray करूंगी और फिर देखूंगी कि मेरा hair क्या सा लगता है अब्साइब तो गाइट अच्छी मैं अपने पूरी हैर पे ये श्ट्राइ कर लिया है राइ शांपू और मिझे तो रिस्वर्ट यार अमेजिंग लगा लिटरली मैं तो मसलब क्या वदा मुझी कितना अच्छा लगा है अच्छी तो में हैर वो काफी तादा बांसी और वॉल्मनिस लग रहे हैं और सारे भी जितने भी ओली और मेरे हैर से वो स्टब रिमूव हो चुका है अच्छा लग रहा है कि मैंने शांपू गिया हुआ है ये सारा कमाल इस प्रड़क्त का है अच्छे प्रडॉस्ट ने तो वाके इस मीजिक कर दिया मेरे बालों पी आप इसे और इसे वाइप सकते हो इसकी वेबसाइट पर विजट करके आपको सिस्ट 7.99 रुटीज का है अगर आपको सिस्ट 7.99 रुटीज को मिल जाएगा तो गाइज जिस गोएंड बाइट मैंने लिंक इस्टिंग दिस्टिंग में शेयर कर दिया है आप उस पे क्लिक करके अराम से बाइक कर सकते हैं पीना की जेर यही पस्टेश से बाइक कर लिजिए तो गाइज अगर आप यह वीडियो पसंटाए हो तो प्लीज इसे लाइक डामें और शेयर जरूर करें और आपको जानल को सब्स्राइब जरूर करें अब ना प्रिए वेरे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबा झाल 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 झाल